नमस्कार, आज हम Ayushyogi इस वेबसाइट में जो सेल्फ डायग्नोसिस यह जो ऑप्शन अभी अभी नया लॉन्च हुआ है, इससे hair fall से संबंधित थोड़ा सा जानकारी हम लेंगे। बेसिकली अगर हम आयुर्वेद के दृष्टि से देखेंगे तो कोई भी जो रोग है, जो कोई समस्या है, क्योंकि हमारे जो सिर है, सिर से जो बाल अगर झड़ते हैं तो बगैर कारण तो झड़ते नहीं हैं भाई। वो कौन सा कारण होगा जिसके वजह से आपका जो सिर है वो आपके बालों को अपने पास रखना नहीं चाहता, उसको बाहर फेंक रहा है, एक्सेप्ट नहीं करता। कोई तो कारण होगा, बिन कारण तो ऐसा हो नहीं सकता। शरीर का एक अवयव अपने पदार्थों को क्यों फेंकना चाहता है? जैसे सिर के बाल अगर झड़ते हैं तो कोई ना कोई तो कारण होगा ही। तो जब तक हम उस कारण को परफेक्टली, जब तक हम उसको ध्यान नहीं देंगे और रोगी में उस चीज़ को हम एनालिसिस नहीं करेंगे, तब तक कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला कि आप कौन सा तेल लगा रहे हो सिर में, क्या लगा रहे हो, बिन जाने बिन समझे। और इसको जाने के लिए आपको बहुत महंगे और इस तरह के आयुर्वेद डॉक्टर की ज़रूरत पड़ती है, और उनके पास जाएंगे तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि खर्च ज़्यादा लग सकता है। और आज के समय में आपको पता ही है कि आ, स्वार्थ लागे करें सब प्रीति, सभी आपके साथ मीठे भी बोल लेंगे लेकिन उनके पीछे एक स्वार्थ छुपी होती है। तो यह जो एक टूल है गूगल में हम लोगों ने इस तरह से बनाया हुआ है वेबसाइट में, अब ये बड़ा निस्वार्थी है, इसमें कोई स्वार्थ नहीं है। ये वही चीज़ आपको दिखाएगा जो आप में बेसिकली समस्या है, ठीक है ना। अब देखिए ज़रा, Ayushyogi के self diagnosis tool में आपने जाना है, ठीक है, और आपको है hair fall. तो अब आप ये जो से ये जो ये जो सर्च बार है यहाँ पर वैसे लिखना है जैसे आप गूगल में अक्सर लिखते हो। अब यहाँ लिखना जस्ट उतना ही है जितनी कि आपका ये वर्ड है। जैसे आपने यहाँ लिखना है hair fall, H A I R F A L L, hair fall, इतना लिख दिया। hair fall लिखने के बाद अब ये वेबसाइट कुछ आपको कहना चाहता है। क्या कहना चाहता है, बस इस भाषा को समझना होगा। वेबसाइट अब ये जो हमारा सर्च इंजन जो है वो आपको बताना चाहता है कि महाराज अगर आपके hair fall हो रहे हैं तो पहले आयुर्वेद बोलता है, यानी यह जो टूल है ये समूचे जितने भी आज तक आयुर्वेद के जो ग्रंथ है, चाहे वो चरक, सुश्रुत, वाग्भट, पता नहीं जितने भी हैं, उन सभी के जो सूत्र है वो यहाँ इसके अंदर हम लोगों ने डाले हुए हैं। अब जो भी उससे आप सवाल पूछोगे वो आपको उन तमाम शब्दों में से ढूंढ करके कुछ चीज़ें निकाल करके आपके सामने रख देगा।
देखिए जैसे आपके सामने ये कुछ चीज़ें रख दिया, देखिए ज़रा एक एक करके हम इसको यहाँ पढ़ेंगे और समझने का प्रयास करेंगे कि अब ये वेबसाइट आपको बताना क्या चाहता है। इसने सबसे पहले बताया अति चिंता के कारण hair fall, सिर के बाल झड़ते हैं, और इसका संबंध इसने बताया आईबीएस यानी ग्रहणी रोग से। अब ग्रहणी का मतलब है पेट से संबंधित एक तरह की समस्या, क्योंकि अत्यंत चिंता करने से हमारी जो है ना मज्जा धातु जो मस्तिष्क में रहता है, हमारे ब्रेन में रहता है, और उसी से हमारा हृदय भी पोषित होता है। इसका संबंध हमारे ओज के साथ है। खैर ये अलग बात है, ये हमारे आयुर्वेद स्टूडेंट है, उनकी भाषा, उनको ये बातें समझ में आती है, लेकिन अगर आप सामान्य वर्ग से हो, आपको आयुर्वेद नहीं पता, तो ऐसी बातें आपको समझ में नहीं आएगी। एनीवे आपको जिस तरह समझ में आएगा मैं वैसे ही बताने का प्रयास करूँगा, ठीक है। तो इसने बताया कि भैया हो सकता है कि अगर आपके hair fall हो तो आपको ग्रहणी रोग हो सकता है, यानी आपके पेट से जुड़ी हुई कोई शिकायत हो सकती है, दिक्कत हो सकती है। अब ये बोलता है कि पहले आप देखो कि आप में वो दिक्कत है क्या, अगर है तो आपने एक नंबर वाली जो ये आईवीएस लिखा हुआ है ना, इसमें क्लिक करना है, ठीक है। अगर ऐसा नहीं है, यानी पेट से जुड़े कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, आप अति चिंता नहीं करते, स्ट्रेस में नहीं रहते, आपको कभी आपको कभी एंजाइटी नहीं हुआ, डिप्रेशन नहीं हुआ, ऐसा कुछ नहीं हुआ, तो आप ग्रहणी को इग्नोर कर सकते हैं। अब आ गए हम दूसरे नंबर में। अब यह सिस्टम बोलता है कि भैया आपको कृमि हो सकता है, पेट में, लंग्स में, हर जगह कृमि होते। तो अगर ऐसा है तो उसके कारण से भी आपके ब्रेन में आ, क्या कहते हैं, ये जो hair fall होने की संभावनाएं होती है। जैसे नाखून है, सिर के बाल है और शरीर के जो रोए हैं वो गिर जाते हैं कृमि की वजह से। तो आप देखो जरा सिर के बाल और उसके साथ साथ में शरीर के रोए भी गिर रही है और उंगलियों के नाखून में भी वैसी कोई दिक्कतें दिखती है, तो समझ लो कि ये आपका कृमि की तरफ इशारा कर रहा है, ठीक है। अब ये वेबसाइट आपको बोल तो कुछ नहीं रहा है, लेकिन इशारे में सारी चीज़ें आपको समझा रहा है। बस थोड़ा इसको पढ़ने के तरीका आपको थोड़ा अभ्यास करना पड़ेगा। तीसरे नंबर बोलता है कि भाई अगर वो दोनों नहीं है तो तीसरा हो सकता है आपको एनीमिया हो, यानी आपको पांडु जैसा एक स्थिति हो। आजकल तो मैं देखता हूँ कि पांडु से हर तीसरा आदमी प्रभावित है, लेकिन उसको नहीं लगता कि मुझे पांडु है, उसको ऐसा लगता है कि मुझे कोई एनीमिया है ही नहीं। लेकिन मैं जानता हूँ, और अगर हम, क्योंकि इस रोग से जुड़े हुए जो मेडिसिन हम जब किसी भी अवस्था में किसी को देते तो उससे उसको बहुत अच्छा रिजल्ट दिखता है। तो अगर hair fall हो रहा है तो यहाँ पर पांडु होने का संभावना अधिक दिखता है। चौथे नंबर में बताता है और hair fall होने का सबसे बड़ा रीजन प्रतिश्याय यानी साइनोसाइटिस। तो क्या आपको साइनोसाइटिस है?
ठीक है, तो साइनोसाइटिस के बारे में आपको पता है कि एक तरह का साइनस है, उसमें बहुत सारी चीज़ें जैसे मौसम परिवर्तन होते ही ऐसा नज़ला जुकाम वगैरह होने लग जाता है, नाक से पानी बहता है, बचपन में सिर में काफ़ी बलगम जम जाता है या ऐसा कुछ होता होगा, बचपन में खांसी ज़्यादा होती होगी, ये तमाम चीज़ें साइनोसाइटिस में आ ही जाता है, प्रतिश्याय में आता है। और आगे आता है एक और रोग जिसका नाम है थायराइड। जो लेडीज़ है, थायराइड अगर हो तो वहाँ पर भी hair fall होता है। तो ये जो चार पांच चीज़ें हैं, आपको hair fall की कोई भी दवाई लेने से पहले ये इसका थोड़ा सा आपको एनालिसिस करना होगा खुद के ऊपर। मान लीजिए कि क्योंकि मेरे पास एक पेशेंट आया और यहाँ से मैंने देखा और उसको प्रतिश्याय का समस्या मुझे यहाँ से दिखा, तो मैंने ये क्लिक किया था। तो आप भी क्लिक कर सकते, अगर आपको ग्रहणी है तो ग्रहणी में क्लिक करो एक बार, पहली बार उसमें कुछ सिम्टम्स है उसको चेक करो, वो नहीं तो पांडु को करो, पांडु हो सकता है उसको आप देखो। फिर उसके बाद आप खुद से पूछो कि इनमें से क्या चीज़ हो सकता है आप में। जैसे मैंने यहाँ पर प्रतिश्याय में क्लिक किया, ठीक है, अब देखिए ज़रा यहाँ पर भी ये पांच पांच सिम्टम्स आपको ये बोल रहा है कि मेजर मेजर जो पांच सिम्टम्स हैं, आपको बहुत सारी चीज़ें नहीं, बस ये देखिए प्रतिश्याय है तो मेजर प्रॉब्लम यहाँ पर इन्होंने मस्ट मैचेस कह करके ये दोनों रोगों के सामने ये रख दिया कि भैया प्रतिश्याय और आईबीएस, ये जो ग्रहणी रोग है, ये बहुत हद तक हो सकता है कि hair fall होने में ये दोनों रोगों का संबंध बहुत हद तक दिखाई देता है। तो अब यहाँ पर है जैसे ये पांच पांच सिम्टम्स आपने ऊपर से पढ़ा, ब्रीफली देखा, और उसके बाद आप देखो कि भाई कौन सा रोग, कौन सा समस्या आप में हो सकता है, मैं किस चीज़ के लिए मैं hair fall का मेडिसिन ट्रीटमेंट लूँ, ठीक है, क्योंकि शरीर में कोई सिम्टम्स दिखता है तो सिम्टम्स की चिकित्सा नहीं करना है, वह सिम्टम्स किस रोग से जुड़ा हुआ है, किसके साथ टच करता है, उसकी चिकित्सा करना है। डायरेक्टली hair fall की चिकित्सा से कोई बेनिफिट नहीं होने वाला, क्योंकि आपके शरीर में कुछ तो हो रहा है जिसकी वजह से आपके सर आपके बाल को रखना नहीं चाहता, वो झाड़ देता है। तो उस कारण को देखना है, एनालिसिस करना है और उसकी चिकित्सा ढूंढना है, ठीक है। तो देखिए ज़रा, मैंने यहाँ पर, अ, सिम्टम्स पढ़ा तो प्रतिश्याय का, प्रतिश्याय जो है उस प्रतिश्याय का मुझे सिम्टम्स यहाँ ज़्यादा दिखाई दे रहा था, तो यहाँ पर मैंने क्लिक किया, सिम्टम्स में मैं आया और ये सारे चीज़ आप एक बार पढ़ करके आप देख लो, इनमें से कोई भी सिम्टम्स आपको अगर दिखता होगा ये सारा चीज़ आप पढ़ लेना। और जो भी सिम्टम्स यहाँ से आपको दिखता है, जैसे मैंने यहाँ क्लिक किया, हमेशा ठंडा या कुछ खाने से गला बैठ जाता है, यहाँ पर क्लिक किया। अब यहाँ hair fall का वैसे डायरेक्टली कोई बात यहाँ नहीं हो रहा है, ये कुछ और जगह में आपको लेके चला गया। देखिए यहाँ पर भी hair fall जहाँ लिखा है उसको ध्यान से देखना है और उसको स्टडी करना है, उसको क्लिक करना है। और यहाँ देखा जाए hair fall कहाँ लिखा है, Hair fall, hair fall, hair fall, hair fall कहाँ हो सकता है भैया? ये देखो बाल झड़ गया, ठीक है, hair, hair loss, hair fall. अब इनमें से बाकी भी अगर कोई ऐसे सिम्टम्स है जो उस पेशेंट में दिखता होगा तो हम उसको भी यहाँ क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर समूचा हमें यहाँ पर hair fall ये रहा। अब मैं और भी बाकी चीज़ें आप देख लो कौन से सिम्टम्स पेशेंट में मिलता है, जैसे एलोपेशिया है तो यहाँ क्लिक कर लो, नहीं है तो छोड़ देना। उसके बाद ये पूर्व रूप हम देख सकते हैं, अगर है तो हेतु में क्लिक करो। अब ये रीजन है कि किस रीजन से ऐसा हो रहा है, यानी किस रीजन से प्रतिश्याय हो रहा है। अब उस रीजन के ऊपर और उस सिम्टम्स के ऊपर जो हमने ऊपर क्लिक किए थे के ऊपर अगर हम काम करेंगे तो आपका hair fall हमेशा से ठीक हो जाएगा। तो नेक्स्ट में हमने क्लिक किया। अब यहाँ पर कुछ मेडिसिन और कुछ बातें ये बोल रहा है, देखो जरा। हमेशा ठंडा या कुछ खाने से गला बैठ जाता है, प्रतिश्याय मौसम परिवर्तन होते ही नजला जुकाम हो जाता है। इसका संबंध इसने बताया कि ये जो हो रहा है आपको, ये कफादि दोषों की नासिका से बाहर। अब ये आपको यहाँ पर रिजल्ट बता रहा है कि भैया किस वजह से ऐसा हुआ है। ये एक बार इसको ध्यान से लंबा सा आपको पढ़ना होगा जो वो रिजल्ट दिखाता है, तब आपको समझ में आएगा कि बाकी भी कुछ था और साथ में hair fall भी है, ठीक है। और ये बहुत सारी इस तरह के मेडिसिन है। और दूसरा यहाँ पर hair fall के बारे में लिखा है, देखो जरा hair fall, तो ये दुष्ट प्रतिश्याय क्रोनिक साइनोसाइटिस की चिकित्सा, चरक ने सान्निपातिक चिकित्सा को ही दुष्ट प्रतिश्याय की चिकित्सा भी बताया है। तो hair fall यहाँ जो हो रहा है वो दुष्ट प्रतिश्याय का एक कारण हो सकता है, उसके वजह से अगर, क्योंकि आपने यहाँ प्रतिश्याय में क्लिक किया है तो दुष्ट प्रतिश्याय का अगर आप यहाँ चिकित्सा करोगे, ट्रीटमेंट लोगे, और उसके जो खाने पीने के लिए जो आहार विहार यहाँ पर जो विमर्श किया है, देखो पथ्य है अपथ्य है तमाम चीज़ें, इसका अगर आप ख्याल रखोगे तो निश्चित आपका hair fall तो रुकेगा रुकेगा, लेकिन आपको जो साइनस से जो परेशानी होती थी, हर साल आपको ये सारी दिक्कत होता था, वो भी आपका ठीक होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हाँ, वेबसाइट ने प्रयास किया है कि अलग-अलग ग्रंथ में जो इस रोग से जुड़ी हुई जो ट्रीटमेंट है, जो विचार है, जो बातें हैं, वो भी यहाँ पर डाला है। तो इससे, इसमें जो भी चीज़ें आपको यहाँ से मनपसंद हो अपने हिसाब से एनालाइज करके यहाँ तक वेबसाइट ने आपको लेके गया, अब यहाँ से उधर इनमें से कौन सा मेडिसिन लेना चाहिए पेशेंट को, वो सारी चीज़ें आपने निर्धारित करना है। अगर नहीं कर सकते तो आपने क्या करना है कि यहाँ देखिए ज़रा, ये सेवन गेट जन रिपोर्ट यहाँ क्लिक करना है और उसके बाद सबसे एंड में आओगे शेयर ऑन सोशल मीडिया में क्लिक करना है और उसके बाद आप अपने किसी वैद्य को या eight six nine nine one seven five two one two इस व्हाट्सएप नंबर पर मुझे आपने यह रिपोर्ट शेयर करना है, भेजना है, ठीक है। तो वहाँ से हम आपको बता देंगे हाँ आपने क्या क्या सिम्टम्स क्लिक किए थे, क्या कुछ है। आप ऐसे करके यहाँ रिपोर्ट भी देख सकते हो, हमेशा के लिए इस रिपोर्ट को आप रख भी सकते हो। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर है, तो इसको सारा स्टडी कर लेना। और नहीं तो अगर आप वैद्य नहीं हो, चिकित्सक नहीं हो, तो बेहतर रहेगा कि ये आप किसी आयुर्वेदिक वैद्य या डॉक्टर को भेज देना, वो यहाँ से कुछ चीज़ें आपको निकाल करके दे देंगे, ठीक है। तो दीजिए विदा, इसका इस्तेमाल आप हमेशा करिए। अगर आप एक वैद्य हो तो आपके लिए तो ये जादू की तरह काम करता है और आपको एक अनजान, मतलब एक ऐसा वैद्य हो आप जिसको आपको आपने कभी आयुर्वेद पढ़े नहीं है, अगर आप पढ़ भी लिए हैं कभी जीवन में, है ना, अगर आप बी एम एस भी हो तो ऐसा तो दिमाग में इतनी सारी बातें तो कभी याद नहीं रहेगा, ग्रंथ तो बहुत बड़े बड़े हैं। तो वेबसाइट ये जो सिस्टम है, ए आई टूल जो है ये, ये आपको याद दिलाता रहेगा, ठीक है ना, आपके उस सिम्टम्स के हिसाब से। पेशेंट के रिजल्ट को निकालो और उसको शेयर कर दो। बाद में जैसे जैसे पेशेंट आएगा आपको पता चलता जाएगा कि भाई क्या क्या चीज़ें हमने पहले क्लिक किए थे, उसमें से क्या क्या चीज़ें हो रहा है। तो जी दीजिए विदा, नमस्कार।